हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल learn technical में। फिर से दोस्तों लेके आया हूँ नई रिक्रूटमेंट की इंफॉर्मेशन। रिक्रूटमेंट आ रही है नेशनल अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग स्कीम के तहत। Board of practical training Kolkata, यहाँ पे लिखा गया है, ईस्टर्न रीजन लिखा गया है। ईस्टर्न रीजन के लिए ही ये रिक्रूटमेंट है। अगर आप ईस्टर्न रीजन से आते हैं या किसी और जो है वो रीजन से आते हैं तो अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन लोकेशन मुझे लगता है कि ईस्टर्न रीजन में ही आपकी रहेगी। और बाकी जब आप अप्लाई करने जाएंगे तो वहाँ पे बहुत सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी, क्योंकि मैंने अप्लाई करके नहीं देखा है। Virtual job fair है, यानी कि किसी भी तरह का फेस टू फेस इंटरव्यू आपका नहीं लिया जाएगा। अगर आपका इंटरव्यू होता है तो ऑनलाइन घर पे बैठ के आपको इंटरव्यू देना है। अप्रेंटिसशिप की ये रिक्रूटमेंट रहने वाली है। अलग-अलग कंपनीज को आपको मौका मिलेगा वर्चुअली जो है वो इंटरव्यू देने का, और अगर आपकी सिलेक्शन होती है तो आपको अप्रेंटिसशिप करने का मौका मिलेगा उसी कंपनी में जिसमें आपकी सिलेक्शन होती है। बाकी रिक्रूटमेंट जो है वो काफ़ी अच्छी है। अगर आपकी सिलेक्शन किसी अच्छी कंपनी में होती है तो आपको स्टाइपेंड जो है वो पर मंथ 10 से 15,000 तक मिल सकता है। लेकिन अगर आपकी सिलेक्शन जो है इतनी बड़ी कंपनी में नहीं होती है तो स्टाइपेंड आपका 7 से लेके 10,000 के बीच में भी हो सकता है। अभी ये डिपेंड करता है कि आपकी सिलेक्शन जो है वो किस कंपनी में होती है। तो यहाँ पे दोस्तों रजिस्ट्रेशन के लिए उन्होंने रजिस्ट्रेशन लिंक दिया है, यहाँ पे क्लिक करके आप जो है वो अपनी डिटेल फिल कर सकते हैं और सबमिट कर सकते हैं। लास्ट डेट जो है वो 26 नवंबर है। और यहाँ पे डिटेल में हम लोग बात करते हैं इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की, कौन कौन एलिजिबल है, कैसे अप्लाई करना है, वो तो मैंने आपको बता दिया है। बाकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की तरफ नज़र डाल लेते हैं। लेकिन आपको एक काम करना, आपको वीडियो को लाइक कर देना है और साथ ही साथ अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना है ताकि आने वाली Job Update आपको टाइम पे मिल जाए। तो इंटरव्यू जो है दोस्तों आपका वर्चुअल जो लिया जाएगा वो नवंबर 28 से दिसंबर 5 के बीच में लिया जाएगा और लास्ट डेट जो है वो 26 नवंबर है। लेकिन जितनी जल्दी हो सके आप आवेदन इसमें कर दीजिएगा। अभी यहाँ पे दोस्तों किस किस चीज़ की आपको ज़रूरत पड़ने वाली है, डिप्लोमा वाले अप्लाई कर सकते हैं, बीई बीटेक वाले अप्लाई कर सकते हैं जिनके पास पास आउट का सर्टिफिकेट है। 2018, 2019 और 2020 बैच वाले ही अप्लाई कर सकते हैं और कोई भी इसमें अप्लाई नहीं कर सकता है। Mechanical engineering, electrical engineering, civil engineering, instrumentation वाले बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे आपको एक और चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी, वो है एनटीएस का इनरोलमेंट आईडी या यूज़र आईडी, यानी कि इनरोलमेंट नंबर आप इसको बोल सकते हैं। अभी ये कहाँ से मिलेगी, अगर आपने जो है वो पहले से इनरोल कर रखा है एनएटीएस के ऑफिशियल पोर्टल पे तो तो कोई ज़रूरत नहीं है आपको, वही आप फिल कर दीजिएगा, वो चल जाएगा। लेकिन अगर आपने अभी तक इनरोल नहीं करा तो आपको इस वेबसाइट पर आना पड़ेगा। इसका लिंक भी आपको हमारी वेबसाइट पर मिलेगा जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। यहाँ पे आके यहाँ से हमने जो है इसको डाउनलोड करा है, यहाँ पे क्लिक करके आप डाउनलोड कर सकते हैं और यहाँ पे इनरोल पे क्लिक कर सकते हैं। इनरोल पे क्लिक करने के बाद सारी डिटेल फिल कीजिए और इनरोलमेंट नंबर जो है वो सबसे पहले हासिल कीजिए, उसके बाद ही आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे। और जिनके पास है वो तो उनको ये सारी चीज़ें ऑलरेडी पता है। बाकी अप्रेंटिसशिप की ये रिक्रूटमेंट है, कोई भी परमानेंट जॉब नहीं है। इन फ्यूचर वही कंपनी आपको जो है वो परमानेंट जॉब दे दे वो बात अलग है, लेकिन यहाँ पे फिलहाल जो है वो अप्रेंटिसशिप के लिए आवेदन मांगे गए हैं। बिना फीस के आवेदन करने हैं और ये जो है वो बड़ी ट्रस्टेड वेबसाइट है। नेशनल पोर्टल के बारे में सभी लोग ये जानते हैं। नेशनल अप्रेंटिसशिप का ये जो है एक तरह से पोर्टल है। और यहाँ पे दोस्तों जो है वो ज़्यादा जानकारी के लिए आप उनकी वेबसाइट को विजिट कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो यही था दोस्तों आज की इस वीडियो में। Thank you very much इस वीडियो को देखने के लिए। आशा करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी, समझ आई होगी। अगर वीडियो से रिलेटेड फिर भी आपके कुछ क्वेश्चंस हैं तो कमेंट सेक्शन में लिखना मत भूलिएगा। और और ज़्यादा Job Update के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है। और साथ ही साथ जो है हमारी ऑफिशियल वेबसाइट को भी विजिट कर सकते हैं, जो कि आपको स्क्रीन पर नजर आ रही है। तो मिलेंगे दोस्तों ऐसी किसी नई Job Update के साथ, तब तक आप अपना ख्याल रखिए।